So hi friends, welcome to Biostudy with Nikhil YouTube channel. Here we learn biology in simple way. So Maharashtra state board syllabus हम देख रहे हैं, new syllabus, ये वर्ड आप ध्यान में रखो, new syllabus. Okay, so biology का syllabus ले रहे हैं अपना, Biology का। सो, हमारा मिशन है कि आपको 90 के अबव मार्क्स मिलने चाहिए Biology के अंदर, 90 अबव मार्क्स मिलने चाहिए और ज़रूर मिलेंगे। चैप्टर नंबर 11 हमारा शुरू है जिसका नाम है enhancement of food production. Enhancement of food production, enhancement means क्या होता है तो इंक्रीज। सो हम कैसे प्रोडक्शन को इंक्रीज कर सकते हैं, चाहे वो फिर एग्स हो या फिर वो सिल्क हो, उसके बाद हनी हो। सो उसको कैसे इंक्रीज किया जाता है, कौन कौन से ऐसी टेक्निक्स है जिसका इस्तेमाल करके हम अपने प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं, वो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे 11। ओके, सो चैप्टर नंबर 11 का नाम है Enhancement of food production. इसमें हमें बहुत सारे यहाँ पर, अ, कल्चर है, यहाँ पर सेरीकल्चर है, उसके बाद लैक कल्चर है। सो डिफरेंस यहाँ पर मीन्स यहाँ पर कौन से तो बिजनेस टाइप, ओके, सो अपने प्रोडक्शन को कैसे बढ़ाया जाए, ऐसे यहाँ पर इस चैप्टर में आपको डिटेल में उसका नॉलेज है। सो पार्ट नंबर हमारा फर्स्ट है, यहाँ पर शुरू है। सो हम अभी स्टार्ट कर रही है। सो इसके पहले हमने जो है यहाँ पर क्लास 12 के ऑलमोस्ट 13 चैप्टर्स हमने अपलोड कर दिए आउट ऑफ 15। सो 15 में से 13 हो गए हैं, दो बाकी है, अभी वो दो भी जल्दी से मैं अपलोड कर दूंगा। सबसे पहले अगर कोई आपका Biology पे syllabus खत्म करेगा, new syllabus line to line topic to topic, तो वो होगा अपना चैनल जिसका नाम है Biostudy with Nikhil. इस चैनल में सबसे पहले मैं सबके पहले जो है Biology के पूरे के पूरे वीडियो अच्छे से यहाँ पर लाइन टू लाइन और टॉपिक टू टॉपिक जो है अच्छे से अपलोड कर दूंगा। तो चैप्टर नंबर हमारा 11 शुरू है, तो चैप्टर का पास जो पार्ट है फर्स्ट वो शुरू करते हैं। सो हमारा फर्स्ट जो टॉपिक है वो है यहाँ पर plant breeding. So plant breeding हमारा फर्स्ट टॉपिक रहेगा, उसको हम डिटेल में देखेंगे कि plant breeding होता क्या है, उसके बाद इसके स्टेप्स कौन कौन से, बाकी सब। ओके, तो सबसे पहले प्लांट जो plant breeding है वो कैसे होता है और क्या होता है। So plant breeding is applied branch of botany. So botany अगर आपको पता नहीं है तो ये आप जान लो कि फर्स्ट होता है Biology, और जो Biology है वो दो यहाँ पर पार्ट में डिवाइड होता है, एक होता है जूलॉजी एंड सेकंड होता है बॉटनी। ओके, सो Biology Biology हमें पता है, Biology क्या है तो लिविंग ऑर्गेनिज्म की स्टडी करना, उसे हम बोलेंगे biology, because bio means living and logy means study. So living organism की स्टडी करना उसे हम बोलेंगे Biology. उसमें फर्स्ट है जूलॉजी, then है हमको यहाँ पर बॉटनी। सो जूलॉजी मतलब जू मीन्स एनिमल, एनिमल की स्टडी करते हैं तो वो आता है जूलॉजी के अंदर, और प्लांट्स की स्टडी करते हैं तो वो आता है बॉटनी के अंदर। सो हम क्या देख रहे हैं, ये प्लांट के अंदर का ब्रीडिंग देख रहे हैं, इसलिए ये कैसे है तो applied branch of botany. So clear है, क्लियर है।
उसके बाद विच इन्वॉल्व्स, इस, इसमें क्या है तो involves collective use of the art and science. इसमें हम आर्ट एंड साइंस को कलेक्टिव यूज करते हैं। कैसे करते हैं तो आपको बाद में आपको समझ में आ जाएगा पूरा का पूरा। ओके, सो इसमें क्या है तो ये plant breeding is the branch of botany, applied branch of botany है and involves collective use of art and science. Art and science का कलेक्टिव यूज हम इस प्लांट ब्रीडिंग में जो है वो करते हैं। फॉर चेंजिंग, किसके लिए? For changing and the improving the heredity. Heredity means transfer of genetic character from one generation to another generation. Heredity means transmission of character. इसमें क्या होता है, उसकी चेंज होती है, मैक्सिमम कैरेक्टर नेक्स्ट जनरेशन में यहाँ पर क्या होता है तो ट्रांसमिट होते हैं of a plant in order to create desirable type. Desirable type means desired. तो जैसे हमको प्लांट्स चाहिए वैसे हम खुद क्रिएट कर सकते हैं। उसके अंदर का जो हमें अगर उसके हाइट ज़्यादा चाहिए तो वैसा भी उसको बना सकते हैं। अगर हमको उसको यहाँ पर मैक्सिमम सीड्स आने चाहिए ऐसा चाहिए तो वो भी वैसे बना सकते हैं। उसके साथ साथ अगर हमको इंटेंस ब्रांचिंग मीन्स उस पर जो प्लांट है अपना वो बहुत ब्रांच उसको आए ऐसा लगना, वैसा अगर आपको प्लांट्स चाहिए तो वो भी हम क्रिएट कर सकते हैं with the help of plant breeding. So plant breeding botany की ये क्या है तो अप्लाइड ब्रांच है and collective art and science को कलेक्टिवली यूज करते हैं। ये changing and improving heredity of plant in order to create, किसके लिए? Create a desirable type. तो डिजायरेबल टाइप क्रिएट करने के लिए जो है प्लांट ब्रीडिंग का यूज़ किया जाता है। डिजायरेबल टाइप मतलब उसकी प्लांट की हाइट कितनी होनी चाहिए, वो अगर हम हमें डिसाइड करें कि इतनी हाइट होनी चाहिए तो हम उतनी बना सकते हैं, उतनी ब्रांचिंग होनी चाहिए उतनी बना सकते हैं। देन यहाँ पर नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है यहाँ पर objectives of the plant breeding. Plant breeding जो है वो क्यों करनी है, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है। ओके, सो फर्स्ट है इम्प्रूवमेंट इन इन द क्वालिटी, जो प्रोडक्ट है अपना उसकी क्वालिटी बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट क्या है तो resistance to the pathogen and pest. So जो पैथोजन है जो प्लांट को डिसीज कॉज करते हैं, ऐसे पैथोजन एंड पेस्ट जो होते हैं उसको रेजिस्ट करना चाहिए प्लांट ने, ऐसा प्लांट हम बना सकते हैं। Then intensive branching, okay branching है यहाँ पर ए है, सो A means B R A N C H I N G, branching means ऐसा अगर यहाँ पर ट्री है तो उसको ब्रांच कितने होने चाहिए, अगर ज़्यादा ब्रांच हमको लाने हैं तो हम ये प्लांट ब्रीडिंग का यूज़ करके ला सकते हैं। Then reduction in the dormancy period, dormancy period means seed को तो जर्मिनेट होने में टाइम लगता है, उसे हम बोलते हैं डॉर्मेंसी पीरियड, और उसको ब्रेक कर सकते हैं, मतलब जो सीड है वो जल्दी ही यहाँ पर क्या हो सकती है, जर्मिनेट हो सकती है, जिससे न्यू प्लांट जो है जल्दी क्रिएट होगा। ऐसा है reduction of in dormancy period के अंदर। सो ये है फर्स्ट में इसके ऑब्जेक्टिव्स, मीन्स किसके लिए करनी है तो इंप्रूविंग द क्वालिटी के लिए, रेजिस्टेंस पैथोजन पेस्ट को रेजिस्टेंस वैरायटी क्रिएट करने के लिए, इंटेंसिव ब्रांचिंग प्रोड्यूस करने के लिए प्लांट के अंदर, and dormancy period reduction, reduction means उसको रिड्यूस करने के लिए जो है प्लांट ब्रीडिंग का इस्तेमाल जो किया जाता है। ये इसके ऑब्जेक्टिव्स है, इसको इसलिए किया जाता है। Okay, and the five steps in the plant breeding are, so इसमें कितने स्टेप है, पूरे फाइव स्टेप्स है। अगर पूरे के पूरे फाइव स्टेप्स आपने देख लिए तो आपका प्लांट ब्रीडिंग जो है वो टॉपिक खत्म हो जाएगा। फर्स्ट में आपने देखा कि प्लांट ब्रीडिंग क्या होता है, उसमें हमने देखा कि ऑब्जेक्टिव क्या है, इसके क्यों करते हैं हम, किस लिए करते हैं। अब देखेंगे इसके steps one by one.
सो इसका फर्स्ट जो स्टेप है वो है collection of variability variation. So collection of variability, collection मतलब कलेक्ट करना, वेरिएबिलिटी और वेरिएशन मतलब अलग अलग प्लांट्स को फर्स्ट में कलेक्ट किया जाता है। Are the okay are so are the difference difference seen among individuals of the species. अगर प्लांट की एक स्पेसीज है तो उसमें कौन से कौन से यहाँ पर डिफरेंस देखते हैं, और population for a particular character, एक आधे कैरेक्टर के लिए जैसे कि हाइट हो गई, उसके बाद ब्रांचिंग हो गई, such a genetic variation. Genetic मतलब ऐसे वेरिएशन जो ये one generation to next generation में कैरिड आउट होते हैं, ट्रांसफर होते हैं, उसे हम बोलते हैं जेनेटिक वेरिएशन। आर हेरिटेबल, वो कैसे हेरिटेबल है? हेरिटेबल मतलब transmission of character from generation to one generation, मतलब ये हेरिटेबल है, मीन्स वो ट्रांसमिट हो सकते हैं। Are useful in the selection. So ये जो है ये क्या है तो यूजफुल है सिलेक्शन के लिए। कौन कौन से यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे कैरेक्टर जेनेटिक वेरिएशन जो कैसे वो हेरिटेबल, वो ट्रांसमिट होने चाहिए, ट्रांसमिट होने चाहिए। सो वेरिएबिलिटी में क्या है तो डिफरेंस टाइप्स ऑफ जो अपने प्लांट्स है उसको हम क्या करते हैं तो फर्स्ट कलेक्ट करते हैं। All the collected genes are the effectively exploited. So सभी जो कलेक्टेड जीन है उसको एक्सप्लॉइट किया जाता है, मीन्स उसको अलग निकाला जाता है कलेक्टेड जीन को for the breeding programme, breeding programme के लिए। किसके लिए? तो ब्रीडिंग प्रोग्राम के लिए। Okay, entire collection of the all plant of seed. So सभी प्लांट के सीड को कलेक्ट किया जाता है for all diverse alleles. Alleles मतलब डाइवर्स मीन्स डिफरेंट, अलील्स मतलब यहाँ पर alternative forms of genes. Genes के दो अल्टरनेटिव फॉर्म्स होते हैं, एक होता है होमोजाइगस और दूसरा होता है हेटेरोजाइगस। ओके, सो होमोजाइगस होता है एक और दूसरा होता है हेटेरोजाइगस। होमोजाइगस में क्या कैसा है, सिमिलर अलील्स होते हैं और हेटेरोजाइगस में होते हैं dissimilar alleles. Alleles means alternative forms of genes. ये ध्यान में रखो, फर्स्ट चैप्टर में जो हमारा चैप्टर था इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन उसमें हमने पढ़ा था। So gene in a particular crop are called as germ plasm collection. So entire collection मतलब पूरा का पूरा collection of a plant seed for all diverse alleles genes in a particular crop is called as germ plasm collection. एक पर्टिकुलर क्रॉप के अगर सभी के सभी अलील्स कलेक्ट किए जाते हैं तो उसे हम बोलेंगे यहाँ पर germ plasm collection. Okay, so entire collection पूरा का पूरा collection of a seed for the diverse alleles, अलग अलग अलील्स के लिए genes in a particular crop, एक आधे पर्टिकुलर क्रॉप के लिए उसे हम बोलेंगे germ plasm collection. So germ plasm collection आपको समझ में आ गया होगा। सो ये फर्स्ट है हमारी स्टेप यहाँ पर प्लांट ब्रीडिंग की, वो है collection of variability and variation. इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक ही क्रॉप के डिफरेंट जो प्लांट है उसके सीड्स लिए जाते हैं, मतलब डिफरेंट वेरिएशन जो यहाँ पर एक जगह पर लाए जाते हैं उसका कलेक्शन किया जाता है। ओके, वो हो गया फर्स्ट स्टेप के अंदर collection of variability and variation के अंदर। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट स्टेप है वो है evaluation and the selection of parents. इसमें क्या किया जाता है तो इवैल्यूएशन किया जाता है कि कौन अच्छा है, मीन्स कौन अच्छी क्वालिटी देता है, कौन सी सीड, कौन सी यहाँ पर जो है बैड क्वालिटी देता है, उनको इवैल्यूएशन किया जाता है, उसको निकाला जाता है बाहर एंड सिलेक्शन ऑफ पेरेंट्स, और इसमें पेरेंट्स सिलेक्ट किए जाते हैं।
So first it is the important and the essential operations in the all programs. ये इंपॉर्टेंट एंड इसेंशियल है, ये इंपॉर्टेंट है और इसेंशियल मतलब ये होना ही चाहिए, करना ही पड़ता है ये step. All the collected germ plasm, हमें पता है जर्म प्लाज्म मतलब टोटल अलील्स जो होते हैं एक पर्टिकुलर क्रॉप के डिफरेंट अलील्स, उसको हम बोलते हैं जर्म प्लाज्म कलेक्शन। वो जर्म प्लाज्म को क्या किया जाता है, इज नाउ इवैल्यूएटेड, वो इवैल्यूएट किया जाता है to identify the plants bearing desirable combination of character. ऐसे प्लांट्स जो क्या करते हैं तो डिजायरेबल कॉम्बिनेशन ऑफ कैरेक्टर दिखाते हैं। Such identified plants are selected them and them and process of hybridization. Hybridization बोले तो उसका क्रॉसिंग ओवर किया जाता है। Okay, use in the parents, तो उसको पेरेंट्स एज अ पेरेंट्स हम यूज करते हैं। सो फर्स्ट में कलेक्शन क्या आता है जर्म प्लाज्म का एंड इवैल्यूएट, उसको हम बाहर निकालते हैं plants bearing a desirable combination of character. ऐसे प्लांट, ऐसे प्लांट्स जिनके अंदर क्या है तो डिजायरेबल कैरेक्टर है, उनको आइडेंटिफाई किया जाता है एंड उसको यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन के अंदर लिया जाता है। हाइब्रिडाइजेशन बोले तो मिक्सिंग, जिसमें प्लांट एंड जो male plant and female plant है उसको क्या किया जाता है तो मिक्स, उसका जो है उसमें पोलिनेशन जो है वो होता है। पोलिनेशन बोले तो हाइब्रिडाइजेशन मतलब mixing. Okay, so male gamete female gamete fuse होते हैं, ओके, हाइब्रिडाइजेशन हम उसको बोलते हैं। And in the parents, so use in the parents, और वो हम जो है वो डिजायरेबल कैरेक्टर दिखाने वाले ऐसे जो प्लांट्स हैं उनको एज अ पेरेंट्स यूज करते हैं, जैसे कि male and female. Okay, so male and female ये ऊपर के क्या है तो ये पेरेंट्स है, सो एज अ पेरेंट्स हम उसको यूज करते हैं। ओके, देन इसमें एक प्रोसेस होती है, emasculated flower are covered with the paper bags. So first में इमेस्कुलेशन होता है। इमेस्कुलेशन में क्या होता है कि एक आप वर्ड यहाँ पर ध्यान में रखो, ये होता है आपको बताइए क्या है तो ये मेल का फीमेल का पार्ट है। ओके, देन इस तरह से यहाँ पर होता है, यहाँ पर एंथर होता है, ओके, एंथर एंड यहाँ पर होता है स्टेमन। ओके, स्टेमन। सो अब हमको अगर मेल एंड फीमेल प्लांट बनाना है तो ये दोनों फ्ला-, ये सब फ्लावर कुछ ऐसे होते हैं जिनमें क्या होता है male gamete and female gamete एक ही प्लांट के ऊपर होता है। जैसे कि मैंने ये डायग्राम निकाली, ये बाइसेक्सुअल फ्लावर है जिसमें ये पार्ट मेल का है, ये पार्ट फीमेल का है। तो इसमें क्या किया जाता है, ये मेल के पार्ट को क्या कट किया जाता है। सो मेल का ये जो पार्ट है इसको कट किया जाता है, देन ये फीमेल फ्लावर बन जाता है। और बाकी के फ्लावर में क्या किया जाता है तो फिर इसके पोलन ग्रेन्स लिए जाते हैं और इसमें डाले जाते हैं। तो फर्स्ट में इसको अगर हम फीमेल का बनाना चाहते हैं तो ये इसको आप, अपने को कट कर डालना पड़ेगा, उसको हम बोलेंगे इमेस्कुलेशन। सो इमेस्कुलेटेड फ्लावर, अब ये फ्लावर कैसे इमेस्कुलेटेड है, मतलब इसमें जो है ये मेल का पार्ट पूरा का पार्ट डिलीट कर दिया है हमने। सो अब रहा ये बीच में का, और ये बीच में का हमें पता है ये फीमेल का पार्ट, ये पूरा मेल का पार्ट हमने डिलीट कर दिया है, ये बीच में का उसको कट कर दिया है, तो बीच में का रहा है फीमेल। सो अब हमें पता है ये जो स्टिग्मा होता है ये फ्लावर को रिसीव करता है स्टिग्मा, और इसको मीन्स बाकी के जो हमें पोलन ग्रेन नहीं चाहिए वो यहाँ पर गिरने नहीं चाहिए, नहीं तो पोलिनेशन हो जाएगा, इसलिए इसको पेपर बैग से ऐसे कवर किया जाता है ऑफ सूटेबल साइज। ओके, समझ में आ गया। ये मेल का पार्ट रिमूव करते हैं हम फर्स्ट, देन ये फीमेल बन जाता है, और फीमेल बन जाने के बाद इसको जो ऊपर वाला पार्ट इसको क्या कवर, कवर किया जाता है, बिकॉज अनवांटेड पोलन ग्रेन इस पर गिरने नहीं चाहिए।
सो वही यहाँ पर बताया गया है, emasculated flower is covered with the paper bag, paper bag से कवर किया जाता है of suitable size to prevent pollination. So pollination हमें पता है, transfer of pollen grain from anther to stigma, ये ऊपर का पार्ट क्या स्टिग्मा है, by the pollen grain of unwanted source. ऐसे पोलन ग्रेन जो हमको क्रॉसिंग ओवर में मीन्स पेरेंट्स के पेरेंट्स को क्रॉस करने में चाहिए नहीं, वैसे इस पर गिरने नहीं चाहिए, because वो वाइंड से गिर सकते हैं। हमें पता है कि पोलिनेशन की जो एजेंसीज होती है, वाइंड होती है, एयर होती है, बर्ड्स होते हैं, इंसेक्ट होते हैं, तो इस तरह से इस पर वो गिरने नहीं चाहिए, इसलिए हम इसको पेपर बैग से ऊपर से ऐसे कवर्ड करते हैं। ओके, तो समझ में आपको आ गया होगा। उसके बाद जो हमारी थर्ड स्टेप होती है वो होती है cross hybridization among the selected. So जो पेरेंट्स हमने सिलेक्ट किए उसमें क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन होता है। क्रॉस मतलब मेल एंड फीमेल को क्रॉस किया जाता है ईच अदर। मीन्स यहाँ पर क्या होता है तो आर्टिफिशियली हमको पोलिनेशन यहाँ पर करना पड़ता है। सो हाइब्रिडाइजेशन क्या है तो it is crossing of two selected plants differing from each other genotypically. ऐसे जो जीनोटाइपिकली मीन्स उसका अंदर का जो इंटरनल मेकअप है, जीनोटाइपिकली मीन्स इंटरनली उसके जेनेटिक जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो डिफरेंट होना चाहिए। And in one और मोर कैरेक्टर्स, उसमें एक और जो मोर मीन्स एक और दो, एक से ज़्यादा कैरेक्टर डिफरेंट होने चाहिए, उसको हम क्रॉस कर सकते हैं और क्रॉस करते हैं in order to get the combined character in F one generation. किसके लिए? तो ये दोनों के कैरेक्टर मिक्स होकर हमें ये प्लांट मिलेगा जो दोनों की कैरेक्टर दिखाएगा, इसलिए। फॉर एग्जाम्पल आपको इधर समझ में आएगा, for example high protein quality of one plant parent. Okay, so एक ऐसा प्लांट है जिसमें हाई प्रोटीन क्वालिटी देता है वो सीड्स में, एंड सेकंड है disease resistance ability of the other plant, दूसरा प्लांट है तो जो डिसीज को रेजिस्ट करता है। ये दोनों को अगर हमने कंबाइन कर दिया एंड फिर हमको मिलेगा द फ्लावर that, ऐसा फ्लावर मिलेगा जो कैसा होगा तो जो डिसीज को भी रेजिस्ट करेगा और हाई क्वालिटी प्रोटीन भी उसमें होगा। इस तरह से प्लांट ब्रीडिंग का यूज करके हम डिजायरेबल टाइप ऑफ प्लांट को गेट कर सकते हैं, उसको हम यहाँ पर मिला सकते हैं। Selected plant which has to be used female parent. Okay, अगर हमको एक जो ऐसा प्लांट है जिसके ऊपर जो फ्लावर है वो बायसेक्सुअल है, मतलब उसमें मेल भी है फीमेल भी है, तब अब क्या करें, अब तो हमको उसको as a female plant use करना है, फीमेल फ्लावर। सो ऐसे फ्लावर के अंदर क्या करता है, अगर हमको फीमेल पार्ट यूज करना है तो मेल पार्ट को हम इजीली कलेक्ट उसको कट कर डालेंगे। सो बायसेक्सुअल फ्लावर के अंदर दोनों होते हैं, उसमें क्या होता है तो anther from its remove and that is process called as emasculation, जिसमें ये एंथर का जो पार्ट होता है इधर का और इधर का, इसको रिमूव किया जाता है और उस प्रोसेस को हम बोलते हैं यहाँ पर इमेस्कुलेशन। इमेस्कुलेशन समझ लो क्यों करते हैं, बिकॉज ये फ्लावर हमको female as a flower female जो है प्योर फीमेल फ्लावर चाहिए, इसलिए ये जो यहाँ पर पोलन ग्रेन्स है इस स्टिग्मा के, ये इधर गिरने नहीं चाहिए, बिकॉज इसको इस पर हम हमको जो पोलन ग्रेन गिराने हैं लेकिन दूसरे प्लांट्स के, ऐसे प्लांट में जिनमें high quality of protein quality है, हाई एंड उसमें जो क्वांटिटी है क्वालिटी प्रोटीन की ज़्यादा है, ये डिसीज रेजिस्टेंस है, तो इसलिए ये जो है फ्लावर इसके पोलन ग्रेन इस पर नहीं गिरने चाहिए, इसलिए हम इसको इसको कट कर डालते हैं एंड दूसरे यहाँ पर फ्लावर के पोलन ग्रेन को यहाँ पर गिराते हैं। ओके, सो इसलिए हम इसको बोलेंगे इमोस्कुलेशन। ये क्या करेगा कि खुद के पोलन ग्रेन को इस पर गिरने नहीं देगा, उसको हम पेपर बैग से कवर करते हुए हमने पहले देखा, सो इसलिए इस पार्ट को हम यहाँ पर क्या कर देंगे, कट कर देंगे, because to get it female parent, female flower, उसको फीमेल फ्लावर हमको बनाना है, इसलिए इसको जो मेल पार्ट है इसका कट कर डालेंगे, उसे हम बोलेंगे इमेस्कुलेशन। तो ये हो गई हमारी यहाँ पर थर्ड स्टेप plant breeding की, वो है cross hybridization among the selected parents और सिलेक्टेड पेरेंट्स जो हमने सिलेक्ट किए उसके अंदर हम क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन करते हैं। ओके, इसमें हम फर्स्ट में देख लिया कि ये क्रॉसिंग होता है टू पेरेंट्स के बीच में का, इसमें इमेस्कुलेशन है इंपॉर्टेंट यहाँ पर प्रोसेस है, जिसमें क्या किया जाता है, तो जो मेल पार्ट होता है एंथर, उसको रिमूव किया जाता है बिफोर एंथेसिस, मतलब उस पर पोलन ग्रेन फॉर्म होने से पहले ही उसको क्या किया जाता है तो रिमूव किया जाता है, उसको हम बोलेंगे यहाँ पर इमेस्कुलेशन। सो then हमारी जो फोर्थ यहाँ पर स्टेप होती है वो होती है selection and selfing of superior recombinant. Selection and selfing बोले तो उसके अंदर पोलिनेशन यहाँ पर करना, उसे हम बोलेंगे selfing of recombination. So first the progeny, progeny बोले तो ऑफ हाइब्रिड, हाइब्रिड बोलो तो ये आप ध्यान में रखो, फर्स्ट में एक प्लांट होता है, उसके बाद उसको दूसरे प्लांट के साथ क्या किया जाता है, क्रॉस किया जाता है, और उससे जो प्लांट प्रोड्यूस होता है थर्ड वाला, ये फर्स्ट एंड सेकंड ये दोनों के भी कैरेक्टर दिखाता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं हाइब्रिड। ओके, हाइब्रिड बोले तो दोनों के कैरेक्टर दिखाता है, दोनों पेरेंट्स के कैरेक्टर दिखाता है, उसे हम बोलेंगे हाइब्रिड। उसकी प्रोजेनी, प्रोजेनी बोले तो नंबर ऑफ सीड्स वो कितने प्रोड्यूस करता है, नंबर ऑफ प्लांट्स कितने प्रोड्यूस करता है, उसे हम बोलेंगे प्रोजेनी। जो हाइब्रिड की प्रोजेनी है उसे क्या किया जाएगा तो यहाँ पर ऑब्जर्व किया जाएगा for the desirable combination of character. So desirable जो हमको चाहिए कैरेक्टर उसको कंबाइन करने के लिए, कॉम्बिनेशन ऑफ कैरेक्टर के लिए। So desirable combination of character के लिए, कैरेक्टर के लिए जो प्रोजेनी है हाइब्रिड की, उसे हमको एब्जॉर्ब करना पड़ेगा, ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि वो कैसा है। Okay, and the plant which is superior to both, so ऐसा प्लांट वो दो दोनों के लिए सुपेरियर है, दोनों के लिए अच्छा है। Okay, so the plants which are superior to both and exhibit the hybrid figure, और ऐसा प्लांट्स जिसमें प्रोजेनी, यहाँ पर प्रोजेनी भी अच्छी है हाइब्रिड की, उसके बाद यहाँ पर वो डिजायरेबल कॉम्बिनेशन ऑफ कैरेक्टर भी देता है, तो उसमें क्या करेगा, उसको हाइब्रिड फिगर वो कहलाएगा। And are collected such a plant, okay, वो कलेक्ट किया जाएगा, and such a plants are self pollinated. So self pollinated मतलब उसके ही पोलन ग्रेन्स उसके ही स्टिग्मा पर गिरेंगे, एक ही फ्लावर के अंदर ही होगा, इसलिए उसको हम सेल्फ पोलिनेटेड बोलेंगे। And are for few successive generation, और यहाँ पर फ्यू मीन्स कुछ जनरेशन के लिए वैसा ही में जो है प्रोसेस यहाँ पर होगी। एंड नेक्स्ट क्या होगा, वो कैसे बन जाएंगे, होमोजाइगोसिटी। होमो मीन्स सेम, उसका जाइगोसिटी जो है अंदर का कॉन्स्टिट्यूशन वो सेम बन जाएगा, एक सरीका बन जाएगा, वो चेंज नहीं होगा। And due to this plants attend a state of uniformity, uni means same, uniformity, वो एक सार के जो है यहाँ पर सीड्स को फॉर्म करेगा, प्लांट्स को फॉर्म करेंगे। And characters do not segregate, और जो कैरेक्टर है वो कम ज़्यादा सेग्रीगेट नहीं होंगे कि कुछ जनरेशन में अपीयर हुए, कुछ जनरेशन में अपीयर नहीं हुए, ऐसा नहीं होगा। एक सरी के हमको प्लांट्स मिलेंगे because of cell, यहाँ पर सिलेक्शन ऑफ सुपीरियर यहाँ पर रिकॉम्बिनेंट्स इस यहाँ पर स्टेप के अंदर।
सो ये होगा यहाँ पर selection and superior recombinants of the recombinants. इसमें हमें यहाँ पर हमको पता है कि एक हमने देखा है डिटेल में। ओके, सो ये हमारी फोर्थ यहाँ पर स्टेप थी हमारी प्लांट ब्रीडिंग की। उसके बाद जो हमारी लास्ट स्टेप है ना, वो है testing, release and commercialisation of new cultivars. So new cultivars है जो हमने कल्टीवेट किया है, न्यू जो प्लांट है उसकी टेस्टिंग की जाती है, उसको रिलीज एंड कमर्शियलाइजेशन, उसको स्पेसिफिक एरिया के अंदर उसको देखा जाता है कि ये कैसे ग्रो होती है। So the newly selected lines are evaluated for the their productivity. So evaluate means उसको देखा जाता है उसको कि कितना प्रोडक्ट ये देता है, कितनी प्रोडक्टिविटी, कितना ये जहाँ पर हमको प्रोडक्टिविटी देता है। And agronomic characters, agronomic means ये कौन से यहाँ पर लैंड के अंदर, कौन से सॉइल के अंदर कौन से कैरेक्टर दिखाता है वो भी हम देखते हैं। Such evaluation is done by the growing. So ये इवैल्यूएशन कैसे होता है, ये हमको कैसे दिखता है, तो हम इसको कैसे इवैल्यूएट मीन्स कैसे अंडरस्टैंड कर सकते हैं। By growing दस plants in the research field. उस प्लांट्स को हम क्या करते हैं तो रिसर्च फील्ड, फील्ड जो है हमारी उसके अंदर रिसर्च फील्ड, सो ऐसी यहाँ पर जगह होती है जिस जगह हम रिसर्च करते हैं उस जगह पर उसको ग्रोविंग किया जाता है और देखा जाता है कि सच में वो ऐसी प्रोडक्टिविटी देता है क्या। Under the controlled, under control, okay, so under control and such plants are given grow in the natural field for the at least, और उसके बाद उसको एटलीस्ट थ्री जनरेशन के लिए जो है different agronomic zones means different यहाँ पर agromatic means soil, different soils के अंदर डिफरेंट यहाँ पर, आ, ये एरिया के अंदर उसको ग्रो किया, किया जाता है फॉर थ्री सीजन्स, थ्री सीजन्स के लिए। उसके बाद उसको जो है उसको न्यू मार्केट में लाया जाता है, देन हम सब उसको लेते हैं। सो ये सब किया जाता है एक अच्छी से अच्छी वैरायटी बनाने के लिए और उसे हम बोलेंगे प्लांट ब्रीडिंग। प्लांट ब्रीडिंग क्यों करते हैं तो अच्छे से अच्छे हमको डिजायरेबल कैरेक्टर ऑफ ट्रेड मिलने चाहिए, हाई प्रोडक्टिविटी होना चाहिए, डिसीज रेजिस्टेंस कैपेसिटी होना चाहिए, इंटेंस ब्रांचिंग होना चाहिए एंड उसके साथ साथ वो हमको मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी देने वाला भी चाहिए। सो ये होता है प्लांट ब्रीडिंग एंड ये हो गए उसके स्टेप। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पर इंडियन हाइब्रिड क्रॉप्स। इंडिया के अंदर कौन से ऐसे क्रॉप है जो हाइब्रिड है। हाइब्रिड मीन्स ज़्यादा से ज़्यादा क्वालिटी एंड प्रोडक्टिविटी देते हैं। ओके, सो फर्स्ट इसमें यहाँ पर वीट जिसे हम गेहूं बोलते हैं, देन है राइस जिसे हम चावल बोलते हैं। ओके, सो गेहूं एंड चावल के कौन सी ऐसी वैरायटीज है जो हाइब्रिड है, जो अच्छी से अच्छी क्वालिटी उसके बाद प्रोडक्टिविटी देती है। सो फर्स्ट हमारे यहाँ पर है इन 1960। सो 1960 के अंदर जो वीट है एंड राइस है उसका प्रोडक्शन इंक्रीज हो गया था ट्रेमेंडसली, मीन्स बहुत ज़्यादा। ओके, ट्रेमेंडसली। नॉर्मन ई यहाँ पर Borlaug develop the semi dwarf varieties of the wheat. उन्होंने क्या किया तो यहाँ पर सेमी डॉर्फ वैरायटी यहाँ पर, यहाँ पर डेवलप की। ये जो है यहाँ पर बी है, B O R L A U G, okay, and develop semi dwarf variety of wheat. Semi dwarf variety उन्होंने डेवलप की जिसका नाम था Sonalika and Kalyan Sona are the two hybrid wheat varieties grown in India. वो इंडिया के अंदर ग्रोन हुई थी 1960 के अंदर। और तब क्या हुआ था, व्हीट का जो है एंड राइस का जो है वो मैक्सिमम यहाँ पर प्रोडक्शन बढ़ गया था, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हो गया था। So semi dwarf rice varieties, ये फर्स्ट हमने देखी व्हीट की।
सो व्हीट की कौन कौन सी है फिर? Sonalika and Kalyan Sona. Then semi dwarf rice variety कौन कौन सी है? Were taken from I R I R eight से उन्होंने लिया था। I R बोले तो इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट से लिया था। एंड ताइचुंग जैसे कि नेटिव फ्रॉम तैवांग, तैवांग जो है उससे लिया था। एंड इंट्रोड्यूस इन इंडिया, वो इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया था। कौन से थी फिर वो? वो चावल की जो वैरायटी है वो थी जया, उसके बाद था Padma, then Ratna, then are the better yielding and semi dwarf rice varieties that were develop later, वो लेटर डेवलप हुई। ओके, सो ये जो है ये क्या था? तो सेमी डॉर्फ राइस वैरायटीज थी। कहाँ से ली थी? तो international rice research research institute से ली थी। सो राइस एंड व्हीट के जो है हमको क्या देखने हैं तो यहाँ पर सेमी डॉर्फ वैरायटी, ऐसे वैरायटी जो अच्छे से अच्छे मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी एंड क्वालिटी देती है। सो 1960 के अंदर जो ट्रेमेंडस इंक्रीज हुआ था प्रोडक्शन के अंदर राइस एंड व्हीट के। सो आपको सिंपली ये ध्यान में रखना है कि जो सेमी डॉर्फ वैरायटी है व्हीट की वो है कल्याण सोना एंड उसके बाद है यहाँ पर Kalyan Sona and Sonalika. And rice की है यहाँ पर जया, उसके बाद Padma, Ratna and are the better yielding and semi dwarf. ये जो है बेटर यील्डिंग थी एंड जो सेमी डॉर्फ थी वो कौन सी है फिर? जो वो लेटर यहाँ पर डेवलप हुई। फर्स्ट में थी यहाँ पर जया, पद्मा, रत्ना, वो बेटर यील्डिंग थी, बहुत ज़्यादा उसकी यील्डिंग थी, बेटर बेटर हम बोल सकते हैं। ओके, सो ये हो गए यहाँ पर व्हीट एंड राइस की यहाँ पर वैरायटीज जो इंडिया में डेवलप हुई थी। उसके बाद हमारे पास है शुगर केन की। सो शुगर केन यहाँ पर थर्ड है, यहाँ पर इंडियन हाइब्रिड क्रॉप में से शुगर केन यहाँ पर थर्ड है। सो फर्स्ट हमने व्हीट एंड यहाँ पर राइस देखा फर्स्ट में, और सेकंड में देखे शुगर केन। सो, सो यहाँ पर है saccharum barberi is a native of north India, वो नॉर्थ इंडिया में रहती थी, सैक्रम बारबेरी उसकी नेटिव थी। एंड यस ऑफिसिनम मीन्स सैकर, यहाँ पर सैक्रम ऑफिसिनरम वो कैसे थी? वो साउथ इंडिया से थी। एक थी यहाँ पर सैक्रम बारबेरी, वो थी नॉर्थ इंडिया से। उसके बाद ये यस मतलब सैक्रम ऑफिसिनलम, ऑफिसिनरम वो थी साउथ इंडिया से। ओके, एंड यस ऑफिसिनरम जो थी वो इसका हाई स्टेम था, स्टेम कैसा था? High and high sugar content इसमें ज़्यादा था, but it does not grow well in north India, but ये जो नॉर्थ इंडिया में अच्छे से ग्रो नहीं करती थी। सो फर्स्ट में यहाँ पर दो यहाँ पर शुगर केन के स्पेसीज थी, फर्स्ट थी सैक्रम बारबेरी, उसके बाद थी saccharum officinarum. Saccharum barberi north India की थी और सैक्रम ऑफिसिनरम थी साउथ इंडिया की। और जो साउथ इंडिया की सैक्रम ऑफिसिनरम थी उसका थिकर स्टेम था, हाई शुगर कंटेंट था, लेकिन ये सैक्रम ऑफिसिनरम जो है वो नॉर्थ इंडिया के अंदर यहाँ पर कल्टीवेट नहीं होती थी। फिर क्या हुआ? So these varieties were cross, ये दोनों को क्रॉस किया गया and get desirable qualities of the both, और दोनों को क्रॉस किया तो high sugar and content and thicker stem and availability grow in the north India, और ये वो नॉर्थ जो इंडिया है उसमें ग्रो कर गई। फर्स्ट में नहीं की थी, सेकंड में कर गई, बिकॉज इसमें क्या था, हमने यहाँ पर हाइब्रिड वैरायटी थी, दोनों को यहाँ पर क्रॉस किया और हाइब्रिड हमको मिला, और वो जो है वो नॉर्थ इंडिया में यहाँ पर ग्रो भी हुआ। उसके बाद वो हायर मीन्स उसमें हाई शुगर थी, उसके बाद थिकर स्टेम भी था उसका, availability in grow in north India, north India में ग्रो भी होती थी शुगर की। ओके, जिसमें कि C U, C O four hundred nineteen, then यहाँ पर four hundred twenty one and four hundred fifty three, ये जो है ये वैरायटीज है किसकी, यहाँ पर शुगर केन की। ओके, इसमें क्या ऐसा है, हैविंग हाई शुगर, शुगर इसमें बहुत ज़्यादा रहता है and develop in the India at the Coimbatore, जैसे कि तमिलनाडु में ये डेवलप होती थी, मीन्स उस पर ग्रो करती थी वो तमिलनाडु में। ओके, सो ये जो है यहाँ पर C O four hundred nineteen, four hundred twenty one and four hundred fifty three, these are the sugar canes, varieties of sugar cane, लेकिन कैसे hybrid variety. Okay, so Saccharum barberi and Saccharum officinarum आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो सिंपल सी कंसेप्ट है, बार बार इसको रिवाइज करके आपका टाइम पास नहीं करूंगा। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। सो हमारी नेक्स्ट जो वैरायटी है वो है यहाँ पर मिलेट्स की। ओके, मिलेट्स, मिलेट्स के अंदर फर्स्ट आता है यहाँ पर मेज हाइब्रिड, लेकिन कैसा है ये हाइब्रिड वैरायटी इंडिया की, ये थर्ड हमने देखी। फर्स्ट हमने देखा व्हीट राइस, देन देखा शुगर केन, ये है मिलेट्स, ये थर्ड है। Okay, so hybrid maize 12 and बाजरा का नाम है यहाँ पर Niphad. Okay, and have been successfully develop in India, वो इंडिया के अंदर डेवलप हुई इसकी hybrid varieties. And these varieties are the high yielding, उसकी जो कैपेसिटी थी यील्डिंग की, मीन्स प्रोडक्टिविटी हाई थी, यील्डिंग बोले तो हाई यील्डिंग प्रॉपर्टी, मीन्स यहाँ पर productivity and resistance to water stress, water stress अगर वाटर कम ज़्यादा हो गया या वाटर का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया तो भी उसको रेजिस्ट करती है। ओके, सो ऐसी वैरायटीज जो है मिलेट्स की, मीन्स मेज, ज्वार, बाजरा, इसकी जो है वो इंडिया के अंदर डेवलप हुई। ओके, सो ये हो गए यहाँ पर hybrid varieties develop in the India. उसके बाद यहाँ पर है plant breeding for the disease resistance. So plant breeding हम करते हैं लेकिन डिसीज रेजिस्टेंस के लिए, डिसीज को रेजिस्ट करने के लिए हम प्लांट ब्रीडिंग करते हैं। ओके, सो उसके एग्जांपल लिखेंगे। So some of the disease cause in the plants, तो कौन कौन से नीचे है और उसके प्लांट डिसीज है एंड पैथोजन है, मीन्स कौन उसको कॉज करता है। सो इसमें फर्स्ट है यहाँ पर फंजाई, और वो किसको यहाँ पर कॉज करता है, तो प्लांट डिसीज कौन सा है, ब्राउन रस्ट ऑन व्हीट, जो व्हीट है हमारा गेहूं है उस पर ब्राउन रस्ट आता है। And red, red rot on in sugar cane, red rot means उसको रेड पैचेस आते हैं शुगर केन के अंदर। कभी कभी आपने देखा होगा शुगर केन के अंदर रेड रेड कलर के पैचेस होते हैं, वो उसको फंजाई का डिसीज हो गया उसको। ओके, एंड लेट यहाँ पर है blight of potato. Okay, so late blight of potato वो भी यहाँ पर पैथोजन उसका फंजाई है। देन बैक्टीरिया से होता है ब्लैक रूट ऑफ यहाँ पर है क्रूसीफर्स। सो बैक्टीरिया से कौन सा डिसीज होता है, black rot of crucifer. And viruses होता है यहाँ पर टोबैको मोजाइक वायरस, टीएमई उसको शॉर्ट में बोलता है टोबैको मोजाइक वायरस। ये टोबैको में फर्स्ट टाइम यहाँ पर देखा था। सो ये वायरसेस, ये फंजाई एंड ये जो यहाँ पर बैक्टीरिया एंड फंजाई है, ये है plant breeding for the disease resistance. So plant breeding करते हैं लेकिन डिसीज रेजिस्टेंस के लिए। लेकिन फर्स्ट हमने देखा कि डिसीज यहाँ पर कौन कौन से है जो प्लांट को होते हैं। So this basic objective objectives of the plant breeding for disease resistance is the develop यहाँ पर inherent quality in the plant to prevent the pathogen. So this basic objectives of the breeding for the disease resistance, इसकी क्या है ऑब्जेक्टिव, इसका क्या है उद्दिष्ट। सो it To develop inherit quality. So ऐसी क्वालिटी जो डेवलप करे वो क्या होगा, तो वो डिसीज को रेजिस्टेंस करेंगी। Prevent pathogen from the causing disease, वो पैथोजन है उसको डिसीज कॉज नहीं करने देगी उस, यहाँ पर वैरायटीज पर, उस प्लांट्स पर। Such varieties of the plants are called as disease resistance variety, और उसी वैरायटीज प्लांट के वैरायटीज को हम बोलेंगे डिसीज रेजिस्टेंस, जो डिसीज को होने नहीं देती, डिसीज को रेजिस्ट करती है। The basic technique use in the same as well as the normal hybridization process. तो जैसे हम नॉर्मल हाइब्रिडाइजेशन में हमने देखा था कि स्टेप्स देखे थे, वैसे ही यहाँ पर डिसीज रेजिस्टेंस प्लांट में भी वैसे ही यहाँ पर स्टेप्स एंड वैसे प्रोसेसेस होते हैं। ओके, सो ये हो गया plant breeding for disease resistance. Simple है कि प्लांट ब्रीडिंग डिसीज को रेजिस्ट करने के लिए यूज की जाती है। Then यहाँ पर some of some of disease resistance plant develop are. So ये अब ऐसी वैरायटी है जो प्लांट में डिसीज को रेजिस्ट करती है, ऐसी डेवलप की है हमने। सो फर्स्ट यहाँ पर क्रॉप है, फर्स्ट में है वीट। सो वीट के अंदर फर्स्ट है यहाँ पर हिमगिरी। हिमगिरी वैरायटी है वीट की, मीन्स गेहूँ की। वो क्या करती है, leaf and strip rust and heel जो बल ब्लंट होता है, बंट, उसको रेजिस्ट करती है इस डिसीज को। Then ब्रासिस का है, ब्रासिस का में था पूसा, यहाँ पर था स्वार्नियम। ओके, सो उस वो जो है वो किस डिसीज को रेजिस्ट करती थी, वाइट रस्ट को। Then यहाँ पर कॉलीफ्लावर जो होता है वो किसको, वो यहाँ पर पूसा सुब्रा, ये वैरायटी है कॉलीफ्लावर की, वो ब्लैक रॉट एंड जो क्यूर ब्लाइट यहाँ पर है ब्लाइट ब्लैक रॉट, इसको रेजिस्ट करती है इस डिसीज को। Then chilli, यहाँ पर हमारे मिर्च थी, उसमें पूसा सदाबहार ऐसी वैरायटी है जो चिली मोजाइक वायरस उसको यहाँ पर प्रोटेक्ट करती है, एंड जो है tobacco mosaic viruses and the leaf curl उसको जो है यहाँ पर रेजिस्ट करती है। ओके, सो रेजिस्ट करती है। सो सबको जो आपको सबसे यहाँ पर ध्यान में रखना होगा, आप कहेंगे कि इसमें इंपॉर्टेंट क्या है। सो इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि आप ये ध्यान में रखो कि क्रॉप कौन सा है। यहाँ पर क्रॉप ध्यान में रखने के बाद ये ध्यान में रखो कि इसकी कौन सी वैरायटी कौन से डिसीज को रेजिस्ट करती है, इसकी कौन सी वैरायटी कौन से डिसीज को रेजिस्ट करती है, because ये आपको सीईटी में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा कि इसकी कौन सी वैरायटी कौन से डिसीज को रेजिस्ट करती है। आपको पूछा जाएगा कि पूसा सदाबहार ये किसकी वैरायटी है, ये पहले, और हम उसको आप जो आपको पूछा जा सकता है कि पूसा बहार ये चिली की वैरायटी कौन से डिसीज को रेजिस्ट करती है। तो ये जो चार्ट है ना, ये आपको सीईटी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एज वेल एज आपको बोर्ड एग्जाम के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये डिसीज आपको ज़्यादा पूछे नहीं जाएंगे, लेकिन ये जो है ये चार्ट आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपको रट के जाना है आपको। ओके, सो इसमें जो है आपको रटना ही है, दूसरा इसमें पर्याय नहीं है। ओके, सो ये हो गया यहाँ पर plant breeding for disease resistance, and ये हो गया some disease resistance plant develop. So हमने कुछ ऐसे प्लांट डेवलप किए वो डिसीज को रेजिस्ट करती है, और वो व्हीट के है, ब्रासिस का के, कॉलीफ्लावर के, एंड चिली के है। ओके, सो ये हो गया यहाँ पर डिसीज रेजिस्टेंस प्लांट्स। Then उसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है mutation breeding. So plant breeding देख लिया, आप देखते हैं म्यूटेशन ब्रीडिंग क्या होता है। ओके, So mutation is a sudden, mutation हमको पता है कि हमने ये जो है origin and evolution of life जो चैप्टर उसमें देखा था। Mutation is a sudden heritable, heritable means transmit होने वाला, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक ट्रांसमिट होने वाला चेंज, उसे हम बोलेंगे heritable change are the, uh, in the genotype. So genotype means internal makeup और genetic constitution of an organism जो होता है वो सडनली चेंज हो जाता है और वो चेंज इनहेरिट होता है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक। ओके, कॉज नेचुरली, ये नेचुरली होता है। And it can also be induced application of chemical mutations, और ये हम इसको इंड्यूस भी कर सकते हैं by the chemical mutagens. Chemical mutagen से म्यूटेशन जो है वो हो सकता है। ओके, सो इसलिए इसके दो टाइप पढ़ेंगे, एक होगा नेचुरल म्यूटेशन और उसको हम फिजिकल म्यूटेशन बोलेंगे, दूसरा होगा केमिकल म्यूटेशन। एक नेचुरली होता है, देन केमिकली भी होता है। सो फर्स्ट देखेंगे नेचुरल, इसमें क्या होता है, सो हाई टेम्परेचर और हाई यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ CO2, अगर हाई टेम्परेचर हो गया, उसके बाद concentration of CO2 means carbon dioxide का अगर ज़्यादा हो गया, उसके बाद एक्स रेज यूवी रेज अगर ज़्यादा गिरे तो क्या होता है, तो म्यूटेशन होता है। ये कैसा है, नेचुरल और फिजिकल म्यूटेजन्स है। लेकिन केमिकल म्यूटेजन्स में क्या है, तो nitrous acid, then E M S that is ethyl methyl sulphonate, उसके बाद मुस्टार्ड गैस एंड देन उसके बाद है कॉल्चिसिन ई टी सी। सो इससे क्या होता है, तो यहाँ पर म्यूटेशन होता है, लेकिन केमिकल म्यूटेजन से ये म्यूटेजन को यहाँ पर इंड्यूस करने वाले, लेकिन कैसे, केमिकल से। ओके, सो ये केमिकल म्यूटेजन, ऊपर के देखिए हमने नेचुरल म्यूटेजन और physical mutagen. Okay, so mutagen हमें फर्स्ट में देख लिया। सो सीडलिंग और the seed are irradiate by CO2 60 expose to UV bulb. जो यूवी बल्ब मिलते हैं उसके यहाँ पर एक्सपोज, उसके कांटेक्ट में वो लाए जाते हैं सीड्स, एंड एक्सरे मशीन के कांटेक्ट में भी लाए जाते हैं। ओके, ईटीसी। और जो म्यूटेजेंस होते हैं, म्यूटेजेंस क्या कॉज करते हैं, तो gene mutation and chromosomal aberration, जिसमें क्रोमोसोम जो स्ट्रक्चर होता है वो चेंज हो जाता है, अल्टरनेशन हो जाता है क्रोमोसोम के अंदर। एंड द ट्रीटेड सीडलिंग्स, वो जो हमने सीडलिंग जो है सीड को ट्रीटेड किया है ऐसे, आर देन स्क्रीन, उसको स्क्रीन किया जाता है for resistance to the disease, उसको डिसीज को रेजिस्टेंस करने के लिए, पेस्ट को रेजिस्टेंस करने के लिए, high yielding, high capacity, high productivity देने के लिए। जैसे कि एग्जांपल इसमें है जगन्नाथ, ये वैरायटी है राइस की, किसकी है, राइस की, जिसका नाम है N P eight hundred thirty six variety भी है, ये व्हीट की है। सो ये म्यूटेशन ब्रीडिंग से क्रिएट की हुई है, जो क्या करती है, तो डिसीज को रेजिस्टेंस कर, रेजिस्ट करती है, पेस्ट को रेजिस्ट करती है एंड हाई यील्डिंग क्वालिटी देती है। ओके, व्हीट की जो है वैरायटी हमारी एन पी 836, ये रस्ट रेजिस्टेंस है। उसके बाद जो आइडोर 2 वैरायटी है ऑफ कॉटन की, इंदौर, ओके, सो इंदौर जो 2 वैरायटी है ऑफ कॉटन की, वो क्या करती है, resistance to the bollworm, जो बॉलवर्म है उसको रेजिस्ट करती है। एंड देन रेगिन, रेगिना होती है variety, Regina second variety cabbage, cabbage की, वो क्या करती है, resist to the bacterial rot, cabbage के अंदर जो बैक्टीरियल रॉट होता है उसको रेजिस्ट करती है। सो सिंपली ये कहना यही है मेरा कि यहाँ पर जो हमको पढ़ना है वो है mutation breeding. So mutation breeding क्या होता है, उसके बाद इसके दो टाइप होते हैं, एक होता है नेचुरल, देन होता है केमिकल।
सो उसको वो बता देना है। उसके बाद इसके एग्जाम्पल्स कि जो म्यूटेशन ब्रीडिंग है उससे हमने राइस की कौन सी वेराइटी यहाँ पर प्रोड्यूस की है, उसके बाद व्हीट की कौन सी है और उसके बाद कैबेज की है यहाँ पर, वो वैरायटीज आपको ध्यान में रखनी है। ये इंपॉर्टेंट है, ये सीईटी के लिए एज वेल एज बोर्ड के लिए भी इंपॉर्टेंट है। सो ये हो गया म्यूटेशन ब्रीडिंग के बारे में। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट हमारा टॉपिक है plant breeding for developing a resistance to insect and pest. Insect and pest को रेजिस्ट करने, करने के लिए जो यहाँ पर ब्रीडिंग की जाती है। इसके पहले हमने डिसीज रेजिस्टेंस जो देखा था, डिसीज डिसीज को रेजिस्ट करने के लिए जो ब्रीडिंग होती है, लेकिन अब देखेंगे इंसेक्ट एंड पेस्ट को रेजिस्ट करने के लिए कौन सी ब्रीडिंग होती है और कैसे होती है। So insect being herbivorous, herbivorous बोले तो ये हर्ब को खाते हैं, इसलिए इसका नाम है हर्बीवोरस, बिकॉज इंसेक्ट हर्ब को खाते हैं। Okay, and incur, incur heavy loss in the quantity and the quality of crops. और वो क्या करते हैं, क्वालिटी एंड जो क्वालिटी होती है अपने क्रॉप की वो घटा देते हैं, उसका नुकसान करते हैं। And resistance, okay, and resistance in crops can be develop by the following ways. और इसलिए उसको रेजिस्ट करने के लिए हमारा नुकसान होना नहीं चाहिए, इसलिए पेस्ट को रेजिस्ट करने वाली वेराइटी डिसीज करने की डेवलप करने के लिए फॉलोइंग स्टेप को किया जाता है, फॉलोइंग वे है। सो, इसके अंदर फर्स्ट है development of morphological character. Morphological means आपको पता होनी चाहिए कि ऊपर, ऊपर के मॉर्फोलॉजिकल मीन्स उसके ऊपर के फिजिकल कैरेक्टर जो होते हैं, जैसे कि like leaves, hairy leaves, leaves के ऊपर हेयर्स जो है वो प्रोड्यूस होती है। ये कैसे मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर है। अगर इंसेक्ट आएंगे तो वो यहाँ पर लीव्स तक पहुंच ही नहीं पाएंगे बिकॉज बीच में हेयर होंगे इन कॉटन। उसके बाद and wheat develop vector resistance for the from jassids. So जो व्हीट है वो डेवलप करेंगी वेक्टर रेजिस्टेंस को फ्रॉम जासिड जो होते हैं वो यहाँ पर क्या है तो जासिड्स यहाँ पर है इंसेक्ट होते हैं jassids. And the cereal leaf beetle and respectively. ये क्या है तो ये है मॉर्फोलॉजिकल। मॉर्फोलॉजिकल मीन्स ये क्या है तो ऊपर से होते हैं। सो ऊपर से means morphological means physically plant अपने अंदर ऐसे चेंजेस लाते हैं जो क्या होता है, जो रेजिस्टेंस होता है पेस्ट एंड इंसेक्ट को रेजिस्ट करता है। Then solid stem in wheat, wheat के अंदर सॉलिड स्टेम हो गया तो it leads to resistance, stem borer है उसको रेजिस्ट करेगा सॉलिड स्टेम, बिकॉज वो स्टेम के अंदर व्हीट के जो है यहाँ पर जो पेस्ट है और इंसेक्ट वो अंदर जा ही नहीं पाएगा, इसलिए वो उसको रेजिस्ट कर देगा, इसलिए solid stem in wheat. Okay, then ये biochemical character provide resistance insect and pest. जो बायोकेमिकल कैरेक्टर होते हैं वो प्रोवाइड करते हैं resistance to the insect and pest. कैसे? For example the high aspartic acid, अगर प्लांट के अंदर हाई एस्पार्टिक एसिड है तो इंसेक्ट नहीं आएंगे, पेस्ट नहीं आएगा। And low nitrogen and sugar content in maize. So maize के अंदर अगर शुगर कंटेंट कम होगा तो इंसेक्ट नहीं आएंगे शुगर को लेने के लिए, नाइट्रोजन कम होगा तो नहीं आएंगे। And lead to resist against the stem borer. Okay, जो स्टेम बोरेर होगा Then next है द नेक्टरलेस. नेक्टर बोलो तो हमको पता है कि जो स्टिकी, जैसे कि हनी, हनी, हनी के जैसा सब्सटेंस होता है जो फ्लावर के अंदर होता है नेक्टर। ओके, उस नेक्टरलेस मीन्स ऐसा कॉटन प्रोड्यूस कर दिया जिसके अंदर नेक्टर नहीं है। हैविंग द स्मूथ लीव्स, उसके कैसे लीव्स है तो स्मूथ लीव्स है। So develop resistance against the boll worm. जो बॉल वर्म है वो यहाँ पर नेक्टर को सक करने के लिए फूल पर जाएंगे नहीं, फ्लावर पे। और दूसरी बात, जो लीव्स है वो स्मूथ रहेंगे, वो जाएंगी तो फिसल जाएंगी। सो ऐसे यहाँ पर प्लांट्स क्या करते हैं तो जैसे कि मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर डेवलप करते हैं जिससे वो इंसेक्ट को एंड पेस्ट को रेजिस्ट कर सके। सो ये यहाँ पर क्रॉप है, उसके बाद यहाँ पर वैरायटी है उस क्रॉप की एंड किस इंसेक्ट को रेजिस्ट करते हैं, पेस्ट को, वो यहाँ पर दिए हुए हैं। फर्स्ट है ब्रासिस्का। ब्रासिस्का के अंदर पूसा गौरव ऐसी वैरायटी है जो एफिड्स को क्या रेजिस्ट करता है, ऐसे इंसेक्ट को। देन फ्लैट बीन के अंदर यहाँ पर Pusa same two and Pusa same three ये वैरायटीज है, वो क्या करती है jassids, aphid, aphids and the fruit borer होता है उसको रेजिस्ट करती है। ये जो है ये इंसेक्ट एंड वैरायटी के नाम है, ये इसको आपको सुने नहीं है, ये आपको ऐसे रटने होंगे, इसको रट लो। ओके, देन ओकरा, ओकरा जो है वो भिंडी, भिंडी जो होती है उसका ये यहाँ पर क्रॉप है एंड वैरायटी इसका है Pusa Saavni and Pusa A four, जो क्या करती है शूट एंड फ्रूट बोरेर को रेजिस्ट करती है। मीन्स ये क्या है तो इंसेक्ट एंड पेस्ट है, ये इंसेक्ट एंड पेस्ट के नाम है। सो ये उससे डिसीज होता है, सो इसको ये रेजिस्ट कर सकती है, मीन्स इसको ये होने नहीं देती, उसको ये रोकती है। ओके, ये हो गया यहाँ पर plant breeding for developing resistance to the insect and pest. Okay, so इसको भी अच्छे से कर लो। उसके बाद यहाँ पर सेकंड हमारा टॉपिक है वो है मेथोडोलॉजी फॉर टिश्यू कल्चर। अब देखते हैं टिश्यू कल्चर क्या होता है। टिश्यू बोले तो हमको पता है group of cell and culture, जिसमें कल्चर मीन्स उसको क्रिएट किया जाता है। सो हम किसी भी ऑर्गेनिज्म का अगर एक टिश्यू ले तो उस ऑर्गेनिज्म को पूरा बना सकते हैं। और ये लोअर और लोअर ऑर्गेनिज्म जो है जैसे कि प्लानेरिया है उसमें पॉसिबल है। अगर प्लानेरिया का अगर हमने एक सेल ली और टिश्यू लिया तो उस उसके, उस टिश्यू को, उस सेल को ग्रो करते करते हम पूरा ऑर्गेनिज्म जो है वो प्रोड्यूस कर सकते हैं। जी हाँ, वो है टिश्यू कल्चर। ओके, सो इसमें टिश्यू कल्चर के अंदर स्टेप होती है। फर्स्ट है एक्सप्लांट। ओके, एक्सप्लांट कल्चर है फर्स्ट। सो एक्सप्लांट क्या है तो the plant part that excise for the original plant, ऐसे ओरिजिनल प्लांट का थोड़ा सा प्लांट का part and which may be cell tissue, वो सेल टिश्यू हो सकते हैं या फिर एक आधा ऑर्गन हो सकता है प्लांट का। एंड जनरली पैरेन्चाइमा टिश्यू होते हैं और मेरिस्टेम होता है, is use as explant. Explant बोले तो सिंपली आपको समझ में आना होना, आना होगा कि जो प्लांट है उसका छोटा सा पार्ट, जैसे कि वो टिश्यू हो सकता है, ऑर्गन हो सकता है ओरिजिनल प्लांट का, उसे हम बोलेंगे एक्सप्लांट, उसको लिया जाता है। Then the explant are sterilize, उसको स्टराइल, स्टरलाइज किया जाता है प्रॉपरली, उसको properly and place on the solid nutrient medium, और सॉलिड न्यूट्रिएंट मीडियम के अंदर उसको प्लेस किया जाता है, रखा जाता है। And cells from explant absorb nutrition, और जो एक्सप्लांट की सेल्स होती है एक्सप्लांट की, वो क्या करती है न्यूट्रिशन को क्या करती है यहाँ पर एब्जॉर्ब करती है एंड स्टार्टिंग मल्टीप्लाइंग, और वो मल्टीप्लाइंग होना शुरू कर देती है। इस तरह से हम क्या करते हैं तो किसी भी प्लांट्स को या लोअर ऑर्गेनिज्म में ये पॉसिबल है कि एक टिश्यू से हम पूरा ऑर्गेनिज्म क्रिएट कर सकते हैं।
सो फर्स्ट में टिश्यू कल्चर में फर्स्ट हमारे यहाँ पर जो स्टेप है वो है यहाँ पर एक्सप्लांट कल्चर। वो हमने देख लिया कि एक्सप्लांट बोले तो ये कौन सा भी प्लांट का पार्ट लेते हैं, छोटा सा टिश्यू और ऑर्गन, और उसको स्टरलाइज करते हैं और सॉलिड न्यूट्रिएंट मीडियम के अंदर उसको रखते हैं, देन वो मल्टीप्लाई होना स्टार्ट करता है। देन उसके बाद है callus formation and its culture. Okay, so first step हमारी हो गई एक्सप्लांट कल्चर, देन है callus formation and its culture. So an unorganised mass of cells, unorganised ऐसा मास ऑफ सेल्स जिसको ऑर्गन नहीं है, इसलिए हम उसको बोलेंगे unorganised mass of cells. Mass cells form from explant. Explant से क्या होता है तो unorganised mass of cells form होता है एंड उसको ही हम बोलते हैं यहाँ पर कैलस। एक्सप्लांट से यहाँ पर मल्टीप्लाइंग हो गया और उससे क्या फॉर्म होगा यहाँ पर और अनऑर्गेनाइज्ड मास ऑफ सेल, उसे बोलेंगे उसको हम बोलेंगे कैलस। हैज थिन वॉल, उसको थिन वॉल रहेंगी एंड लीनिंग पैरेन्चामेटस सेल्स, और ऊपर से पैरेन्चामेटस सेल्स रहेंगी। So all this cells of the callus are similar, वो सिमिलर होंगी because they are produced by mitosis. ये माइटोसिस होगा, माइटोसिस हमें पता है कैसा है कि ये इक्वेशनल डिवीजन है, इसलिए ये सेल्स जो है वो सरीखे होगी, एक सरीखे होंगे बिकॉज इसमें माइटोसिस हुआ है। ओके, सो ये हो गया फर्स्ट कैलस फॉर्मेशन, देन हो गया, सो ये हो गया फर्स्ट एक्सप्लांट कल्चर, देन उसके बाद ये है callus and its culture. Okay, callus formation and its culture. So ये यहाँ पर दो स्टेप हो गए टिश्यू कल्चर की। उसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पर है थर्ड स्टेप, वो है organogenesis. Organ and then है genesis. Genesis means formation and organ. Organ मतलब ऑर्गन जिस प्रोसेस में फॉर्म होते हैं उस प्रोसेस को हम बोलते हैं यहाँ पर organogenesis. The process of development of the different organ like root, stem and leaves, ये प्लांट्स के ऑर्गन है ये थ्री। ओके, वो क्या होते हैं तो डेवलप होते हैं फ्रॉम कैलस, कैलस से, उसे हम बोलते हैं ऑर्गेनोजेनेसिस। सो फर्स्ट में हमने एक्सप्लांट लिया था, उससे कैलस बन गया, कैलस से ऑर्गन्स यहाँ पर क्रिएट हो गए। Okay, then growth hormones like auxin जो होता है एंड सेकंड होता है साइटोकाइनिन, जो हमने हमने देखे थे पिछले वाले चैप्टर में, पिछले बोले तो सेवन चैप्टर में हमें plant growth and mineral nutrition, उसमें हमको यहाँ पर प्लांट ग्रोथ को प्रमोट करने वाले प्रमोटर्स हुए, उसमें ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन हमने हार्मोन्स देखे थे। वो हार्मोन क्या करते हैं, प्रोवाइड टू द कैलस, वो एंड वो कैलस को प्रोवाइड करते हैं and induced formation of organ, वो ऑर्गन को फॉर्म करते हैं। If auxin is more than cytokinin, अगर ऑक्सिन जो है वो साइटोकाइनिन से ज़्यादा हो गया तो वो रूट को फॉर्म करता है और उसको हम बोलेंगे राइजोजेनेसिस। कब? जब ऑक्सिन यहाँ पर साइटोकाइनिन से ज़्यादा है। लेकिन जब cytokinin are more than auxin, अगर ऑक्सिन जो है साइटोकाइनिन यहाँ पर क्या होगा, ज़्यादा होगा। When cytokinin are more than auxin, auxin से मोर होगा, फर्स्ट में ऑक्सिन ज़्यादा था साइटोकाइनिन से तो राइजोजेनेसिस हुआ था, मतलब रूट फॉर्म हुआ था। और अब साइटोजेनेसिस साइटोकाइनिन अगर ज़्यादा है ऑक्सिन से तो यहाँ पर शूट सिस्टम फॉर्म होगी और उसे हम बोलेंगे कॉलोजेनेसिस। सो फर्स्ट में राइजोजेनेसिस, देन कॉलोजेनेसिस, और ऑर्गेनोजेनेसिस तो ऑर्गेनोजेनेसिस में दो है, ये आपको ध्यान में रखने होंगे। सिंपल है। और यहाँ पर आपके हमारे जो नोट्स है वो आपको समझ में आने आएंगे। सिंपल है, शॉर्ट भी नहीं है, आपको डिटेल में अगर आप इतना लिखेंगे तो सफिशियंट है, आपको मैक्सिमम बोले तो आउट ऑफ मार्क्स जो मिलेंगे ही मिलेंगे।
अगर ये नोट्स आपको चाहिए तो आप Instagram पे मेरे को मैसेज करो या फिर हमारा टेलीग्राम ग्रुप है वो ज्वाइन करो। ओके, सो ये हो गई हमारी थर्ड स्टेप जिसमें ऑर्गेन ऑर्गेनोजेनेसिस टिश्यू कल्चर की। उसके बाद जो हमारी फोर्थ यहाँ पर स्टेप है वो है सब कल्चरिंग। ओके, सब कल्चरिंग में क्या होता है, the callus transform into transform to form substance is permit and rapid multiplication. Permit means permission देता है, वो रैपिड मल्टीप्लीकेशन होता है। Multiplication rapid means again and again multiplication होता है, वो आ जाएगा यहाँ पर सब कल्चरिंग में। Then होता है नेक्स्ट है plant generation, regeneration. Okay, so re means repeat generation. So each callus section is transform to the specific generation medium. So जो कैलस जो है उसका सेक्शन जो है वो ट्रांसफॉर्म किया जाएगा स्पेसिफिक यहाँ पर रीजनरेशन मीडियम के अंदर, and regeneration medium contain growth hormones. उसमें क्या रहेंगे, ग्रोथ हार्मोन्स रहेंगे। कौन से, auxin, cytokinin, and the young plant develop from the cultural tissue is called as plantlets. और वो क्या करेगा फिर उस जनरेशन मीन्स यहाँ पर रीजनरेशन मीडियम में उसको रखा जाएगा और उसके बाद यहाँ पर ग्रोथ हार्मोन्स भी रहेंगे, ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन, और वो यंग प्लांट डेवलप करेगा कल्चरल टिश्यू से, उसे हम बोलेंगे प्लांटलेट्स। ओके, यंग प्लांट जो आप हमारा क्रिएट हुआ उसे हम बोलेंगे प्लांटलेट्स, ये आप ध्यान में रखो। ओके, उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर जो सिक्स हमारी प्रोसेस है वो है यहाँ पर ट्रांसप्लांटिंग। सो ट्रांसप्लांटिंग क्या है, तो the regenerated plantlet. So plantlet यहाँ पर पता है हमको ये जनरेट हुए, उसको क्या किया जाता है, are not directly transform into soil. वो सॉइल के अंदर उसको डायरेक्टली ट्रांसफॉर्म नहीं किया जाता, तो फिर क्या किया जाता है, they are transform into the sterile soil in pot. So sterile soil के अंदर, ऐसी सॉइल जो प्रोड्यूस नहीं कर सकती प्लांट्स को, ऐसे सॉइल के अंदर जो पॉट है उसके अंदर उसको रखा जाता है। And the potted plants kept in chamber, वो चैम्बर के अंदर यहाँ पर रखा जाता है प्लॉटेड प्लांट्स। ओके, सो ये ट्रांसप्लांटिंग में। उसके बाद ट्रांसप्लांटिंग में फोर पॉइंट है, plantlets expose to the environment is called as hardening. So उसके बाद जो प्लांटलेट होते हैं वो एनवायरनमेंट के साथ उसको एक्सपोज किया जाता है, उसे बोलेंगे hardening. And the harden plants are transform into the field. उसके बाद जो प्लांट हार्डन हुए हैं उस प्लांट को जो है फील्ड में ट्रांसफर किया जाएगा और फिर वो नेचुरली ग्रो करेगा, अच्छी से अच्छी प्रोडक्टिविटी देगा, और वो जो है वो होगा टिश्यू कल्चर में। सो फर्स्ट में हमने क्या लिया था, प्लांट का छोटा सा पार्ट लिया था, लेकिन उससे हमने क्या किया, पूरा का पूरा प्लांट क्रिएट कर दिया। सो फर्स्ट में हमने क्या लिया, ये देखो, ये फर्स्ट में हमने लिया मदर प्लांट, उसका छोटा सा टुकड़ा लिया और यहाँ पर उसको हम बोल देंगे एक्सप्लांट। एक्सप्लांट से फिर क्या हुआ, कैलस फॉर्म हुआ, यहाँ पर देखो कैलस, उसके बाद कैलस से फॉर्म हुआ शूट, मीन्स यहाँ पर हम कॉलोजेनेसिस बोलते हैं शूट फॉर्म होने के लिए, और रूट फॉर्म होने के लिए जो प्रोसेस होती है उसे हम बोलेंगे राइजोजेनेसिस। इसमें शूट एंड रूट फॉर्म हो गया। Then उसको एक स्टराइल पॉट के अंदर रखा जाता है, then उसको क्या कहता है, एक्सपोज टू एनवायरनमेंट में रखा जाता है। उसके बाद हार्डनिंग ये होती है यहाँ पर, और यहाँ पर ऑर्गेनोजेनेसिस होती थी, और इसको जो है वो यहाँ पर फील्ड किया जाता है। तो फर्स्टली हमने ये एक्सप्लांट से छोटे से पार्ट से पूरा का पूरा यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा हमने क्या बनाए, तो प्लांट्स बनाए। यही तो है tissue culture. Tissue culture means tissue की हेल्प से, एक्सप्लांट की हेल्प से पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म। सो ऑर्गेनिज्म में ये पॉसिबल है, लेकिन लोअर ऑर्गेनिज्म में, हायर ऑर्गेनिज्म में ये पॉसिबल नहीं है।
So future में ऐसा हो सकता है कि हमारे बॉडी का एक छोटा सा पार्ट ले लिया लेकर हमारा पूरा का पूरा जो है पूरा का पूरा बॉडी अगेन फॉर्म किया जा सकता है, ऐसा हो सकता है। ओके, लेकिन जो प्लांट्स हैं लोअर ऑर्गेनिज्म है अंदर, उसके अंदर जो है ऐसा हो रहा है और ऐसा हम करते भी है। ओके, सो ये एक्सप्लांट के अंदर ये टिश्यू कल्चर है। सो बहुत ही इंटरेस्टिंग है टिश्यू कल्चर। सो आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है application of tissue culture. Tissue culture तो हमने देख लिया, अब इसका एप्लीकेशन देखते हैं। सो इसका फर्स्ट एप्लीकेशन है माइक्रो प्रोपेगेशन। किसका? टिश्यू कल्चर का एप्लीकेशन है माइक्रो प्रोपेगेशन। तो इसमें क्या होता है, अ वेजिटेटिव मल्टीप्लिकेशन। वेजिटेटिव बोले तो हमको पता है वेजिटेटिव पार्ट्स होते हैं प्लांट्स के अंदर, जैसे कि यहाँ पर रूट हो गए, लीव्स हो गए। Okay, plant by using tissue और ऑर्गन। सो टिश्यू और ऑर्गन को यूज करते हैं एंड क्या करते हैं तो बाद में of plants under the aseptic and control condition. Aseptic and control condition के अंदर क्या करता है, टिश्यू एंड ऑर्गन को रखा जाता है और न्यूट्रिएंट मीडियम एंड उसको हम बोलते हैं माइक्रो प्रोपेगेशन। उसको हम क्या बोलेंगे, माइक्रो प्रोपेगेशन। और शूट अपाइकल मेरिस्टेम, जिसे हम अपाइकल बड बोलते हैं, is use as explant. Explant हमें पता है कि टिश्यू कल्चर में एक्सप्लांट यूज किया जाता है और एक्सप्लांट होता है छोटा सा पार्ट प्लांट का, जैसे कि टिश्यू हो सकता है, ऑर्गन हो सकता है। ओके, उसको हम बोलेंगे micro, micro propagules. Explant is called as micro propagules. So micro propagation के लिए जो एक्सप्लांट यूज करते हैं, जो प्लांट का छोटा सा पार्ट यूज करते हैं, उसे हम बोलेंगे micro propagule. So using tissue culture technique and adjusting the growth hormone, और ग्रोथ हार्मोन को एडजस्ट करके, जैसे कि ऑक्सिन है, साइटोकाइनिन है, मेनू शूट ऑपिन्स, जिसे हम अपाइकल बड होते हैं, are produce. So apical buds को, ऑपिन्स को प्रोड्यूस किया जा सकता है। And this shoot opines are transform. वो जो यहाँ पर ऑपिन्स है, मीन्स अपाइकल शूट्स है, अपाइकल बड्स है, सो इसको जो है बाद में क्या किया जा सकता है, ट्रांसफॉर्म किया जा, जा सकता है to regeneration medium and produce plantlet, और प्लांटलेट प्रोड्यूस जा सकते हैं। और प्लांटलेट जब हम एक्सपोज करेंगे and from them new individual the plant can be obtain, और इससे जो है वो न्यू इंडिविजुअल्स जो है प्लांट हो वो ऑब्टेन होगा। ओके, तो यहाँ पर न्यू इंडिविजुअल जो प्लांट्स है वो यहाँ पर ऑब्टेन होगा। तो ये होता है यहाँ पर माइक्रो प्रोपेगेशन में। तो माइक्रो प्रोपेगेशन जो है ये हो गया माइक्रो प्रोपेगेशन। इसमें फर्स्ट में हम वेजिटेटिव मल्टीप्लिकेशन ऑफ प्लांट्स करते हैं, जिसमें अपाइकल मेरिस्टेम जो अपाइकल बड होता है वो हम एक एज ए एक्सप्लांट यूज करते हैं। And using tissue culture technique हम क्या करते हैं, adjusting the growth hormone, growth hormone को एडजस्ट करते हैं एंड जो अपाइकल बड है उसको प्रोड्यूस करते हैं, अपाइकल बड को। Then जो अपाइकल ऑपिन्स होता है उसे हम बोलेंगे अपाइकल बड शूट ऑपिन्स, उसके हम अपाइकल बड बोलेंगे। वो क्या करेगा, then regeneration medium में ट्रांसफर करेगा और उससे ये न्यू प्लांट्स फॉर्म होगी। सो ये होगा माइक्रो प्रोपेगेशन के अंदर। उसके बाद यहाँ पर है यूजेस ऑफ माइक्रो प्रोपेगेशन। उसके यूजेस बोले तो एडवांटेज, उसके क्या एडवांटेज है। ओके, सो माइक्रो प्रोपेगेशन क्या है, तो टिश्यू कल्चर का ये क्या है, तो एप्लीकेशन है। और माइक्रो प्रोपेगेशन के यूजेस क्या है, तो it use in rapid multiplication of plants. इसमें हम रैपिड मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं, कम ही समय में ज़्यादा से ज़्यादा मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं प्लांट्स का बाय यूजिंग माइक्रो प्रोपेगेशन।
उसके बाद यहाँ पर the large number of plants obtain in a short time, come time के अंदर लार्ज प्लांट्स ऑब्टेन कर सकते हैं, कम पीरियड के अंदर, कम स्पेस, स्पेस के अंदर, स्पेस के अंदर। अगर हमारे पास कम जगह है, कम टाइम है, शॉर्ट टाइम है, पीरियड है, तो हम उस, उस कम टाइम में, कम जगह के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स को प्रोड्यूस कर सकते हैं। And it use to obtain genetically identical plants. ये जेनेटिकली आइडेंटिकल, जेनेटिकली आइडेंटिकल मतलब सिमिलर हो, genetically means constitution, genetic constitution उसका सेम हो सकता है, हो सकता है मतलब होता ही है। सो जेनेटिकली आइडेंटिकल प्लांट हम उसमें, इससे हमको मिलता है। Of plants independent on season. So season कोई भी, हम कोई भी समर में, विंटर में, उसके बाद यहाँ पर कोई भी सीजन हो, मानसून हो, तो हम इसको क्या कर सकते हैं, तो यूज़ कर सकते हैं माइक्रो प्रोपेगेशन के लिए। इसलिए ये सीजन पर डिपेंड नहीं है, मतलब independent of season. Then rare plants, जो रेयर प्लांट है और इंडेंजर्ड स्पेसीज है, ऐसी स्पेसीज जो अब खत्म हो रही है, जो हमें अब दिख नहीं रही, ऐसी स्पेसीज को हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से मल्टीप्ली, मल्टीप्लाइड कर सकते हैं बाय दिस मेथड। बिकॉज वो नेचुरली ग्रो नहीं होती, तो कुछ बा-, कोई बात नहीं, वो नेचुरली ग्रो नहीं हो रही तो उसका एक प्लांट का थोड़ा सा पार्ट ले लो, उसे हम बोलते हैं यहाँ पर एक्सप्लांट, और उसके बाद one by one step by step चालू करो tissue culture means micro propagation, और उससे क्या करो तो जो प्लांट कम हो रहे हैं, जो रेयर प्लांट है, जो मिल नहीं रहे, ऐसे प्लांट को हम प्रोड्यूस कर सकते हैं और उसकी जो यहाँ पर स्टेबल लेवल है उसको मेंटेन कर सकते हैं। देन स्ट्रॉन्गर यहाँ पर storage become easy as micro propagules, इसको स्टोरेज है, इसको इजीली हम उसको स्टोर कर सकते हैं एंड रिक्वायर लिटिल स्पेस, कम जगह पर हम उसको रख सकते हैं, कम जगह के अंदर, कम टाइम के अंदर मैक्सिमम प्लांट्स जेनेटिकली सिमिलर होने वाले प्लांट्स को प्रोड्यूस कर सकते हैं। And commercial production of the potato and banana is possible, और बनाना एंड जो पोटैटो है इसका कमर्शियल प्रोडक्शन जो है हम इसको बेच भी सकते हैं, तो ये पॉसिबल है। ओके, सो ये हो गया यहाँ पर यूजेस ऑफ माइक्रो प्रोपेगेशन। इसमें जो फर्स्ट है वो है यहाँ पर रैपिड मल्टीप्लिकेशन होता है, देन नंबर प्लांट्स जो होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा मिलते हैं शॉर्ट टाइम के अंदर, स्मॉल स्पेस के अंदर। उसके बाद जेनेटिकली आइडेंटिकल सेम प्लांट्स हमको मिलते हैं एंड वो इंडिपेंडेंट है सीजन के ऊपर। देन रेयर प्लांट जो है वो एंडेंजर्ड स्पेसीज हम उसको बोलते हैं, उसको हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं बाय दिस मेथड से यूज़ करके। एंड जो स्टोरेज है बिकम ईजी हो सकता है माइक्रो प्रोपेग्यूल्स का, इसको लिटिल स्पेस लगता है। एंड कमर्शियली प्रोडक्शन हो सकता है पोटैटो एंड बनाना का पॉसिबल है। ओके, सो ये हो गया यहाँ पर एडवांटेजेस ऑफ माइक्रो प्रोपेगेशन। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो इंडिपेंडेंट है। ओके, सिंगल सेल प्रोटीन यहाँ से न्यू, यहाँ से अभी स्टार्ट हुआ है। ओके, तो ये है सिंगल सेल प्रोटीन, जिसे हम सी एस पी भी बोलते हैं शॉर्ट में। So today demand of food is increases, increasing due to increase in human and animal population. So अब क्या हो रही है तो फूड की डिमांड बढ़ रही है बिकॉज एनिमल एंड ह्यूमन जो है वो बढ़ रहे हैं, उनकी पॉपुलेशन बढ़ है, मीन्स बढ़ रही है, लेकिन जो हमें मिल रहा जो फूड है वो उतना ही है, सो वो भी बढ़ना चाहिए। सो सिंगल सेल प्रोटीन इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है। सो द कन्वेंशनल एग्री यहाँ पर cultural production of the cereal pulses उसके बाद वेजिटेबल्स, यहाँ पर पल्सेस है बहुत सारे। उसके बाद vegetables, fruits etc may not be enough to meet the demand of the food requirement. So ये जो है यहाँ पर पल्सेस है, उसके बाद वेजिटेबल्स है, यहाँ पर फ्रूट्स है, ये इतने इनफ नहीं है किसके लिए, डिमांड के लिए। फूड की डिमांड इससे ज़्यादा है। तो फिर क्या करते हैं, तो similarly the shift of vegetarians, जो वेजिटेरियन है उसको मीट जो है, मीट मीन्स उसको यहाँ पर नॉन वेजिटेरियन की तरफ उसको ट्रांसफर किया जाता है। मीट डाइट आल्सो हम लेते हैं, उसके बाद इसमें फिशेज आ गई, उसके बाद इसमें जहाँ पर चिकन आ गया। ओके, सो ये होते हैं यहाँ पर वेजिटेरियन से वो नॉन वेजिटेरियन, मतलब मीट डाइट में उसको कन्वर्ट किया जाता है। बिकॉज यहाँ पर जो हमारा वेजिटेबल्स है, फ्रूट एंड सीरियल्स है, ये हमारी जो फूड है उसकी नीड को यहाँ पर कंप्लीट नहीं कर सकता। And increase the demand of cereal because to produce 1 kg meat by animal farming about 10 kg grains are required. और अब क्या है, तो एक केजी मीट को प्रोड्यूस करने के लिए, मतलब यहाँ पर एक केजी मीट अगर हमको प्रोड्यूस करना है बाय फार्मिंग एनिमल, एनिमल को फार्म करके उसको यहाँ पर उसका देखभाल करके, तो हमको 10 किलो ग्रेन्स लग रहे हैं। 10 किलो, एक किलो मीट प्रोड्यूस करने में करने में हमको 10 किलोग्राम ग्रेन्स लग रहे हैं। सो ये तो हमारा जो घाटे का फायदा है, बिकॉज हमारे पास पहले ही ग्रेन्स नहीं है। सो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, तो मीट की तरफ जा रहे हैं। लेकिन मीट को प्रोड्यूस करने में यहाँ पर एक किलो मीट प्रोड्यूस को पर करने में यहाँ पर हमको 10 के जी ग्रेन्स लग रहे हैं, ये तो घाटे का फायदा है। ओके, सो इसके साथ साथ क्या करते हैं फिर यहाँ पर substantial part of human population is also suffer from the malnutrition. Malnutrition बोले तो कम, यहाँ पर प्रोटीन्स मिलता नहीं है, प्रोटीन, प्रोटीन डिफिशियंसी है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको अच्छे से खाना मिलता नहीं है, जिनको प्रोटीन अच्छे से मिलता नहीं है, जिसे हम बोलेंगे माल न्यूट्रिशन होता है। And as they are more one of the best alternative source of the protein for the human and animal nutrition. So इसीलिए सो ह्यूमन के लिए वेजिटे-, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स एंड पल्सेस, उसके साथ साथ मीट को छोड़ के ऐसा एक प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है जो हमारी माल, माल न्यूट्रिशन जो है उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है, जो हमारी फूड की डिमांड है उसको अच्छे से मेंटेन कर सकता है, और वो है सिंगल सेल प्रोटीन, ये जिसका नाम है यहाँ पर सी एस पी, जिसे हम शॉर्ट में एस सी पी बोलते हैं। Okay, S C P means यहाँ पर single cell protein. Okay, so ये हो गया यहाँ पर सिंगल सेल प्रोटीन के बारे में। या हमने जो ये, ये इंपॉर्टेंट जो है, ये जो इन्फॉर्मेशन है बहुत इंपॉर्टेंट है। आप समझ सकते हो कि एक बार पढ़ने से आपको इतनी समझ में आ गया तो आप एक दो बार रिवाइज करोगे तो आपको डेफिनेटली वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे में आपको समझ में आएगा। ओके, सो ये हो गया सिंगल सेल प्रोटीन के बारे में कि सिंगल सेल प्रोटीन क्यों चाहिए। सो टुडे की यहाँ पर कंडीशन है कि क्या है, कैसा है, फूड कितना लग रहा है। उसके बाद ये सिंगल सेल प्रोटीन क्या है, तो ये बेस्ट एग्जांपल है प्रोटीन डिफिशियंसी को पूरा करने के लिए, प्रोटीन को यहाँ पर नीड को, माल न्यूट्रिशन को यहाँ पर ख़त्म करने के लिए। ओके, सो यहाँ पर जो अब मी, हम जो अगर मीट प्रोड्यूस करेंगे तो वन के जी मीट प्रोड्यूस करने के लिए यहाँ पर टेन के जी ग्रेन्स लगेंगे, तो ये भी घाटे का फायदा है बिकॉज टेन के जी ग्रेन्स को हम इन्वेस्ट कर रहे हैं और वन के जी ही मीट प्रोड्यूस हो रहा है। ओके, इस तरह से ये मीट भी नहीं और ग्रेन्स भी नहीं, हम सिंगल सेल प्रोटीन का यूज़ करके हमारे माल न्यूट्रिशन और जो हमारे फूड की डिमांड है उसको मेंटेन रख सकते हैं।
सो, अब देखते हैं advantage of single cell protein. इसके एडवांटेज क्या है जिसके एस सी पी। सो इसमें क्या आता है तो मशरूम मशरूम आते हैं। ओके, मशरूम क्या है तो सिंगल सेल प्रोटीन है मशरूम। ओके, वो आएंगे सिंगल सेल प्रोटीन के अंदर। ओके, सो आप अब आप, आपको जो अच्छे से समझ में आ गया होगा कि मशरूम आते हैं। So C S P is rich in high quality protein, इसमें हाई क्वालिटी प्रोटीन्स होते हैं। मीन्स आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर टेन यहाँ पर के जी ग्रेन्स को ग्रेन्स को यहाँ पर वन के जी मीट प्रोड्यूस करने में लगता है, लेकिन यहाँ पर आपको नहीं लगेंगे वो ग्रेन्स, यहाँ पर आपको हाई प्रोटीन क्वालिटी मिलेंगी। उसके बाद it can produce throughout the year, ये ईयर के अंदर कभी भी प्रोड्यूस किया जा सकता है single cell protein. And they can be grown in the cheap raw material. Cheap raw material, इसको मटेरियल नहीं लगता, मीट को प्रोड्यूस करने में लिए टेन के जी ग्रेन्स लगते हैं तब एक के जी मीट, एक के जी मीट प्रोड्यूस होता है। लेकिन यहाँ पर जो है, यहाँ पर आपको चीफ रॉ मटेरियल लगेंगे सिंगल सेल प्रोटीन को प्रोड्यूस करने में लिए, करने के लिए। And waste, so it help to reduce pollution. So pollution को रिड्यूस में करने में हेल्प करेंगे बिकॉज इसमें वेस्ट है, जो वेस्ट पार्ट है उसको यूज़ करते हैं। जो हमारे गेहूँ है, गेहूँ को अगर हम ऊपर से काटेंगे नीचे वाला जो पार्ट रहेगा ऐसा स्ट्रॉ, उस पर ये आते, नहीं तो हमारा जो सोयाबीन है, सोयाबीन को हम यहाँ पर थ्रेशर मशीन से जब निकाल लेते हैं तब बाजू में जो यहाँ पर गिरता है रॉ मटेरियल, उसके ऊपर ये सिंगल सेल प्रोटीन आता है। इसका मतलब इसको कोई अलग से कोई खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। सिंगल सेल प्रोटीन जो होता है यहाँ पर सी एस एस सी पी, ये कम समय में शॉर्ट यहाँ पर रॉ चीफ रॉ मटेरियल के अंदर आता है, इसलिए हमको कुछ यहाँ पर इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन यहाँ से मिल रहा है बहुत, मीन्स यहाँ पर प्रोटीन हमको ज़्यादा से ज़्यादा मिल रहा है। Microbes require for relatively small space for the mass culture. So इसको प्रोड्यूस करने में सिर्फ हमको एक ही चीज़ लग रही है, वो है माइक्रोब्स। जो माइक्रोब्स अगर हमने डाल दिए रॉ मटेरियल के अंदर, वो अपने आप मशरूम को मीन सिंगल सेल प्रोटीन को फॉर्म करेंगे। ओके, उसके बाद require relatively small space, small space लगेगा एंड मास कल्चर के लिए, मास कल्चर के लिए। And some C S P as a good source of vitamin okay B complex. So vitamin B complex के भी यहाँ पर सोर्स अच्छे हैं, यहाँ पर सिंगल सेल प्रोटीन मतलब mushroom. And it can be ideal supplement to the conventional food. Supplement, as a supplement हम इसको यूज़ कर सकते हैं फॉर द कन्वेंशनल, मीन्स हमको ये चीप कम पैसे में अगर प्रोटीन्स अगर मिल, मिलेगा, अगर हमको चाहिए तो हम यहाँ पर सिंगल सेल प्रोटीन का यूज इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सिंगल सेल प्रोटीन में कौन आता है, मशरूम आता है, मशरूम। ओके, सो क्लियर है। सो ये हो गए फर्स्ट में सिंगल सेल प्रोटीन क्यों इसकी ज़रूरत है, उसके बाद यहाँ पर एडवांटेज उसके क्या है। ओके, उसके बाद इस पार्ट का, पार्ट फर्स्ट का हमारा लास्ट जो टॉपिक है वो है यहाँ पर बायो फोर्टिफिकेशन। सो बायो फोर्टिफिकेशन क्या होता है तो हम देखेंगे बाद में क्या होता है। So biofortification is the method of breeding of crops to produce variety. ये कैसा है, method of breeding of crops to produce variety which is increase in nutritional value. So biofortification ऐसी प्रोसेस है जिसमें न्यूट्रिशनल वैल्यू इंक्रीज की जाती है किसी भी वैरायटी के लिए।
अगर वीट है तो उसके अंदर की न्यूट्रिशन वैल्यू को बढ़ाया जा सकता है और उस प्रोसेस को हम बोलेंगे biofortification. Okay, so called as biofortification. So this is an improvement of on ordinary fortification. जो ऑर्डिनरी फोर्टिफिकेशन, जो ऑर्डिनरी न्यूट्रिशन होता है वीट के अंदर, उसको इंक्रीज किया जा सकता है and that is to increase the nutrition quality of food. And it okay and it aims to produce provide, और इसका एम क्या होगा, to produce provide nutrition to the poor rural peoples. तो इसका यही यहाँ पर एम होगा कि जो पुअर पीपल है, because वो ज़्यादा से ज़्यादा महंगा फूड नहीं ले सकते, तो जो यहाँ पर हमारा ऑर्डिनरी फूड है उसका ही जो वैल्यू अगर हम न्यूट्रिशन की वैल्यू इंक्रीज कर देते हैं तो उसको यहाँ पर पुरल जो यहाँ पर पुअर रूरल पीपल्स है उनको न्यूट्रिशन अच्छे से मिलेगा और उसके जो माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम है, मीन्स न्यूट्रिशन कम मिलने से होती है, वो यहाँ पर दूर होगी। So it has been provided that biofortification is an upcoming strategy for dealing with the deficiency of the micronutrients. So biofortification क्या है, तो स्ट्रैटेजी है अपकमिंग, यहाँ पर आने वाली आगे, आगे फॉर डीलिंग, किसके लिए, dealing with the deficiency of micronutrients. So micronutrient की स्ट्रैटेजी है फॉर डीलिंग, किसके लिए, फॉर डीलिंग अपकमिंग, यहाँ पर जो यहाँ पर डिफिशियंसी आएंगी अपकमिंग, जो यहाँ पर आगे की जो यहाँ पर है डिफिशियंसी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की, उसको डील करने के लिए ये एक स्ट्रैटेजी है। ओके, कौन सी, biofortification. And it is a developing world. So in the developing world, so जो वर्ल्ड है जो डेवलप हो रहा है उसके अंदर ये क्या होगा, तो ये स्ट्रेटजी होगा किसके लिए, to dealing with the deficiency of micronutrients in the developing world to upcoming strategy. ये अपकमिंग, ये आने वाली स्ट्रेटजी रहेगी सभी वर्ल्ड की बायोफोर्टिफिकेशन। मतलब यहाँ पर खाना मत बढ़ाओ, लेकिन खाने के अंदर की जो वैल्यू होती है न्यूट्रिशन उसको ही बढ़ा दो, मतलब ज़्यादा खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो कम ही खाएंगे लेकिन जो हमें न्यूट्रिशन है वो बहुत ज़्यादा मिलेगा। ओके, तो ये हो गया बायोफोर्टिफिकेशन के बारे में। और यहाँ पर है कुछ examples of biofortification. So fertilize, fortified, fortified maize having the twice the amount of amino acid. इसमें अमाइनो एसिड कितने टाइम के, दो टाइम ज़्यादा है, lysine, amino acid lysine and यहाँ पर है ट्राइप्टोफन, ट्रिप्टोफन। सो ये जो है ये यहाँ पर दो टाइम ज़्यादा है, किसमें, यहाँ पर फोर्टिफाइड मेज के अंदर। ये किसका एग्जांपल, बायोफोर्टिफिकेशन, because इसमें न्यूट्रिशन वैल्यू ज़्यादा है। Then wheat जो है Atlas 66 have the high protein content and iron, यहाँ पर है fortified rice has 5 times more iron are develop. जो आयरन फोर्टिफाइड राइस है इसमें क्या होगा, तो 5 टाइम्स ज़्यादा आयरन होगा, मतलब बायोफोर्टिफिकेशन, मतलब न्यूट्रिशन वैल्यू ज़्यादा होगी। Then vegetable crop like the carrot and spinach, जो कैरेट होगा उसके बाद जो स्पिनच होगा, यहाँ पर हम स्पिनच को मूला बोलते हैं, ओके, कैरेट को गाजर बोलते हैं। तो इसमें क्या होगा, have the more vitamin A and minerals. तो गाजर में क्या होगा, तो मोर विटामिन ए होगा एंड मिनरल्स होगा, मतलब ये बायोफोर्टिफिकेशन का एग्जाम्पल है। सो विटामिन सी एनरिच्ड यहाँ पर बिटर गर्ड जो होगा, okay, so tomato have been developed by the I R I A R I.
सो, कहने का मतलब यही है, ये जो एग्जाम्पल्स है ये स्पेसिफिक ये व्हीट का है, उसके बाद ये मेज का एग्जाम्पल है, उसके बाद ये कैसा है कि ये व्हीट का है, उसके बाद यहाँ पर है क्रॉप्स, यहाँ पर वेजिटेबल्स का एग्जाम्पल है, उसके बाद यहाँ पर एग्जाम्पल है यहाँ पर कर्ड का, बटर का, टोमेटो का। ओके, सो इसमें क्या है तो यहाँ पर न्यूट्रिशन की क्वालिटी जो है वो मैक्सिमम है, इसमें न्यूट्रिशन जो है वो ज़्यादा है बिकॉज ये बायोफोर्टिफिकेशन से हुआ है, जिसमें न्यूट्रिशन वैल्यू उसकी इंक्रीज कर दी गई है और ये आने वाली यहाँ पर जो जनरेशन है उनके लिए बहुत यहाँ पर इफेक्टिव होगा, अच्छा होगा बायोफोर्टिफिकेशन। सो ये हो गए एग्जाम्पल ऑफ बायोफोर्टिफिकेशन। सो यहाँ पर जो है हमारा जो पार्ट फर्स्ट है वो एंड होता है इलेवंथ यहाँ पर चैप्टर का। ओके, सो इलेवंथ चैप्टर का नाम है हमारा Enhancement of food production. सो यहाँ पर पार्ट फर्स्ट हमारा एंड होता है। अगर इसकी नोट्स आपको चाहिए तो आप यहाँ पर Instagram पर मेरे को यहाँ पर मैसेज करो या फिर Biostudy with Nikhil ऐसा सर्च करो टेलीग्राम पर और हमारा ग्रुप ज्वाइन हो जाओ, वहाँ पर आपको नोट्स मिल जाएंगे। So thanks for watching Biostudy with Nikhil YouTube channel. Please like and subscribe to our channel. Thank you so much.